पवन और खेसारी का जो विवाद हुआ था, अब भोजपुरी दो खेमे में तो बटी गई, ये सभी को पता है। सब जानना चाहते हैं कि भाई खेसारी की तरफ कौन है और पवन सिंह की तरफ कौन है। तो आज लीजिए हम आ गए हैं ये खुलासा करने कि खेसारी लाल यादव के खिलाफ कौन है और पवन सिंह के support में कौन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम आपको बताते हैं पवन के support में Pradeep Pandey Chintu, Ritesh Pandey, Samar Singh, music director Ashish Verma, Gunjan Singh, Dimple Singh और भोजपुरी के और भी कई ऐसे एक्टर हैं जिन्होंने सामने तो नहीं लेकिन पीछे पवन सिंह को बहुत सपोर्ट किया। वो इसलिए क्योंकि वो कभी खेसारी के खेमे में थे, लेकिन उन्होंने खेसारी के support में न बात की और ना ही पवन सिंह के support में भले ही बात ना की हो, लेकिन खेसारी का विरोध भी करते कई जगहों पे नजर आए। सबसे बड़ा यू टर्न तो समर सिंह का माना गया, क्योंकि समर सिंह कभी खेसारी लाल यादव के आँख के तारा हुआ करते थे। खेसारी के गानों पे रील बनाना हो या फिर खेसारी के शूटिंग स्पॉट पर जाकर उनसे मिलना, लेकिन जब समर सिंह लाइव आए या उन्होंने मीडिया में इंटरव्यू दिया तो तहलका मचा दिया। उन्होंने खूब या यूं कह ले कड़े लफ्ज़ों में खेसारी का विरोध किया। वहीं रितेश पांडे ने भी वही किया और प्रदीप पांडे चिंटू सामने तो नहीं आए, लेकिन पीठ पीछे उन्होंने पवन सिंह की पीठ जरूर थपथपाई होगी, क्योंकि पवन सिंह में ही इतना दम है जो खेसारी लाल यादव को इतना बोल लेते हैं और उनके फैंस यानी खेसारी के फैंस पवन सिंह का कुछ भी नहीं कर सकते। साथ ही साथ यहाँ पर खेसारी को सपोर्ट ना करने वालों की भी लंबी फेहरिस्त है। जी हाँ, खेसारी लाल यादव इस पूरे विवाद में अलग थलग पड़ते नजर आए, क्योंकि खेसारी के म्यूज़िक कंपनियों से भी विवाद इसी में शुरू हो गए। यानी कि एक विवाद पवन और खेसारी का तो था ही, साथ ही ग्लोबल म्यूज़िक का भी इसमें विवाद आ गया और खेसारी को ये विवाद काफ़ी महंगा पड़ गया। ग्लोबल म्यूज़िक वालों ने तो कई खेसारी के गानों पर स्ट्राइक भी भेजी, कई गानों पर तो उन्होंने कॉपीराइट भेजी, जिससे इनकी पूरी टीम बौखला गई। अखिलेश कश्यप हों, विवेक सिंह हों या फिर राजीव शर्मा हों, सभी कुछ ज़्यादा ही बौखला गए और उन्होंने सीधा प्रहार इन सब चीज़ों के लिए पवन सिंह को किया, सीधा जिम्मेदार ठहराया। यहाँ तक कि खेसारी के लिए इन्होंने ये तक कह दिया कि सुशांत सिंह राजपूत जैसी स्थिति पैदा की जा रही है भोजपुरी इंडस्ट्री में खेसारी लाल यादव के लिए। तो आप क्या सोचते हैं, हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।